यवदमान जुले के दिग्रश शिहर मिस्त चत्रपती शिवाजी महाराच चौक पर पना समारक स्थान्य पाली का प्रशासन और जन प्रतिनिद्यों की उच्छकोटी की उदासिंता की भेट चड़ गया है। समारक पर धूल चम गई है और टाइल्स भी उखड रही है। वहीं समारक के इरदगिर्द लगे लोहे की फेंसिंग भी तूटने लगी है। पेशे दिग्रस समादाता जुवेर खान की ये रिपोर्ट। यहां के चट्रपती शीवाजी महराज चोट की दुरावस्था अस्थानीय पाली का प्रशासन और जन्परतिनी धियों की उच्च कोटी की उदासिंता की और इशारा कर रही है। चत्रपती शिवाजी महाराज का नाम और उनके शूर्ता के गवरोशाली इथियास को न सिर्फ महारास्ट में बलकि पूरे भारत वर्ष में अभिमान के साथ याद किया जाता है, लेकिन इन दिनों दिग्रश शेहर में शिवाजी महाराज की याद में बना चत्रपती समारक अपनी बदहाली पर मानों आसु बहा रहा है, यह समारक इन दिनों बेतहाशा धूल से मटमयला हो चुका है, यहां की टाइल्स कई जगों पर उखड गई है और वहनों के टक्राव से समारक की लोहे से बनी फिंसिंग भी तूटने लगी है, अपसोस इस बात का है कि उदास इनता के संक्रामक रोग से ग्रसित शहर की राजनीती और लापरवा परशासन की बदोलत यह समारक की दुरावस्ता चोटी पर पहुच गई है, जिसका कोई मलाल यहां के सियासी हलकों में नजर नहीं आ रहा और शायद उन्हें इसकी कोई परवा भी नहीं, उन्हें अगर परवा होती तो आज इस समारक की यह अवस्तान होती, चत्रपती शिवाजी महराज की जैनती पर यहां तो हर साल विद्यूत रोशनाई से लेकर फूलों से इस समारक को आकरशत तरी के से सजाया जाता है, लेकिन बाद में इस समारक की और जनपरतीनीदी और परशासन आख कोई साफ सफाई नहीं की थी, जिसकी भनक लगते ही स्थानिय मुस्लिम शिव जैनती उत्सो समीती के कारे करताओं ने आगे आकर इस समारक की साफ सफाई की थी, वैसे भी हर साल यहां जैनती के मौके पर छत्रपती शिवाजी महराज को दिल से अभिवादन करने शिव प् परतमांदौर की सियासत मौका परस्ती की दलदल में फज गई है और स्थानिय प्रिशासन अंदेखी के गहरे समंदर में गोते खा रहा है, यही वज़ा है कि शहर का छत्रपती समारक अंदेखी की भेट चड़ गया है, यह बड़े अफसोस की बात है, बीसियन न्यूस के लिए दिगरत से जुबर खान की रिपूर्ट